केंद्र सरकार ने खाद्य महँगाई को कंट्रोल करने के लिए गुरुवार को गेहूँ के आटे के निर्यात पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता में आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति की बैठक में यह निर्णय लिया गया है। सरकार की ओर से जारी बयान के मुताबिक कैबिनेट का यह निर्णय अब गेहूँ के आटे के निर्यात पर प्रतिबंध लगाने की अनुमति देगा। सरकार के इस कदम से गेहूँ के आटे की बढ़ती कीमतों पर अंकुश लगाने में मदद मिलेगी। साथ ही खाद्य महँगाई का सामना कर रहे आम आदमी को भी राहत मिलेगी। मिली जानकारी के मुताबिक सरकार जल्द ही इसके बारे में अधिसूचना जारी करेगी। इससे पहले मई महीने में खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए केंद्र सरकार ने गेहूँ के निर्यात पर रोक लगा दी थी। माना यह जा रहा है कि गेहूँ उत्पादक इलाकों में बारिश की बेरुखी और प्रचंड गर्मी के कारण गेहूँ की फसल प्रभावित हुई थी। इससे उत्पादन में कमी आई। फरवरी में शुरू हुए रूस यूक्रेन युद्ध के चलते वैश्विक स्तर पर गेहूँ की मांग में बढ़ोतरी देखने को मिली। इसके चलते भारत से गेहूँ का निर्यात बढ़ गया। नतीजन स्थानीय मंडियों में गेहूँ की कीमतों में भारी बढ़ोतरी देखने को मिली। देश की बड़ी मंडियों में शुमार इंदौर की मंडी में गेहूँ की कीमतें चौबीस से पच्चीस रुपए प्रति क्विंटल तक पहुँच गई। केंद्र सरकार ने मई महीने में तेजी से बढ़ती खाद्य महँगाई को देखते हुए बड़ा कदम उठाया और गेहूँ के निर्यात पर रोक लगा दी। अब महँगाई को काबू करने के लिए केंद्र सरकार ने एक बार फिर से बड़ा फैसला किया है। केंद्र सरकार ने अब आटे के निर्यात पर बैन लगाने का फैसला किया है। माना जा रहा है कि इस फैसले का असर भी बाजारों पर नजर आएगा और घरेलू बाजार में आटे की कीमतों को थामने में मदद मिलेगी। Bureau report, market times TV.